इंजन फ्रीमियर लीग 2023 के कॉलिफायर वन में चेने सूपर किंग्स ने गुज़राय टाइटिंस को 15 रनों से मात देकर इस सीजन के फिनाले में अपनी जगा बनाएं टीम के ओर से सभी खिलाडियोक ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया और अपनी टीम की जीत में एहम भुमिका निभाई हाला कि कॉलिफायर वन के मुकाबले के बाद जड़ेजा को काफी परिशान होते हुए देखा गया और बाद में उन्हें टीम के सीओ काशी विश्वनाद के साथ भी काफी लंबे समय तक बातचीत करते हुए देखा गया रविन जड़ेजा को गुजरात टाइटिन्स के खिलाफ खेले जा चुके मुकाबले के बाद टीम के CEO काशी विश्मिनाद के साथ काफी लंबे समय तक बातचीत करते हुए देखा गया रिपोर्ट की माने तो रविन जड़ेजा और चैनी सूपर किंग्स के कप्तान महेंदर सिंग धोनी के बीच पिछले कुछ समय से चीज़े सही नहीं चल रही है सवाल उठता है कि क्या वाकई रिष्टे इतने बिगड़ चुके हैं कि आने वाले सीजन में रविन जड़ेजा अपना नाता CSK से तोड़ सकते हैं इससे पहले भी कुछ फैंस जड़ेजा को RCBC जड़ने की सलह दे चुके हैं उन्होंने सोचल मीडिया पर कर्मा लोट कर आता है का एक पोस्ट डाला था जिसे उनकी पत्नी ने भी लाइक और शेयर किया आई पियर से जड़ी ऐसी ही और धेर सारे बिलचस्प ख़बरों के लिए हमारे चानल करके फ्रेंजी को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो पसद आयों दो वीडियो को लाइक करें थांक यू जैहिंद